हेलो स्टूडेंट्स, जय हिंद, हिंद की जय। मैं jitesh parashar, physics faculty, Mukherjee Nagar, Delhi से स्वागत करता हूं आप सभी का हिंदुस्तान के सबसे बड़े ऑनलाइन प्लेटफॉर्म अनअकैडमी के साथ और आपके ही अपने channel YouTube channel Nostrum Study Point पर। Nostrum Study Point पर मैं लाया हूं आपके साथ 40 दिन, 40 दिन का कंप्लीट एक बार पूरा ओवरव्यू पूरी physics का। कहते हैं ना कि 40 दिन का गेम है मिशन वर्दी आपके साथ, ठीक है। अच्छा, अब ये जो 40 दिन है ये कैसे, जनरली क्या होता है डिसकंटिन्यूटी हो जाती है, बात मैं मानता हूं, लेकिन ये 40 दिन जो लगाए हैं ये DAY-1 के अकॉर्डिंग है। जैसे आज तारीख 1 है, 1 मार्च को पहला सेगमेंट, 2 मार्च को दूसरा सेगमेंट, 3 मार्च को तीसरा सेगमेंट, तो ये डेट वाइज आपके आएंगे, ठीक है जी। आइए जैसे शुरुआत करते हैं 1 मार्च के साथ। तो बेटा इसमें क्या है, एसआई सिस्टम, और ये वो पार्ट है जहां से NDA, Air Force, Navy, coast guard को रखते हुए, खासतौर से जो NDA वाला एग्जाम है 10 अप्रैल को होने जा रहा है, हाँ जी। इसी के साथ अच्छा एसआई सिस्टम में आपसे पूछेगा mass, length, time, current, temperature और ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ये क्या है, फंडामेंटल। बेटा एक बार और बता देता हूं, 40 दिन की क्लास में आपको 40 दिन तक ये पूरा एक बार रिवाइज किया जा रहा है physics, तो थोड़ा सा फास्ट मोड में होगा। आप सबका प्यार, लाइक, शेयर और विश्वास बना रहना चाहिए, क्लियर है, क्योंकि नोस्ट्रम हर बार साबित हुआ है रामबाण की तरह, इसीलिए 40 दिन non stop particular day to day हम आपको डालेंगे एक एक वीडियो। अच्छा, इसी, इसी के साथ साथ करते हैं बेटा एसआई सिस्टम, जानते हो kilogram, second, ampere, kelvin, mole, ये सारी चीजें जानते हैं ना, यस सर। अगला देखो, नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं, इसी में पूरी physics को कवर किया बेटा। अगर आप चाहते हो कि पीडीएफ मिल जाए तो उसके लिए आप physics by jitesh parashar Telegram channel पर सर्च करें, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और भी मैंने बहुत सारी पीडीएफ डाली है वहां और सब कुछ बाइलिंगुअल है। देखिए बेटा यहां ध्यान दे करते हैं स्टार्ट। देखिए अगर मैं बात करता हूं बहुत बेसिक से है ये, ये तो है नंबर ऑफ एक्यूरेट से मेजरमेंट है कि एक्यूरेसी कैसे निकालती है। यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, बताओ 3 लाख, एक बार सुनना, 1 लाइट ईयर, एक प्रकाश वर्ष कितने के इक्वल है, जो बताता जा रहा हूं उसे समझना, 9.456 into ten raise to power 15 metre. अच्छा सी क्या मान कितना होता है, 3 into ten raise to power 8 metre per second. C क्या है बेटा, सी क्या है, रिवीजन चल रहा है, ध्यान से बोलो, सी क्या है, सी है सर स्पीड ऑफ लाइट, जो सन से आती है, सन से आती है अर्थ तक, कितनी रफ्तार से, इतनी रफ्तार से। अच्छा पहुंचने में लगभग कितना समय लगता है, 8 मिनट एग्जैक्ट, 8 मिनट 22 सेकंड, ठीक है जी, लगभग 8.5 मिनट। बहुत बढ़िया। और कुछ नहीं पूछेगा, यहां से प्रकाश वर्ष को पूछ रखा है उसने एक बार, ठीक है। इसी के साथ साथ ध्यान से समझे बेटा, कहता है मेन पॉइंट पॉइंटों को डिस्कस करने जा रहा हूं मैं, और पूरी physics के होंगे। इसी के साथ कहता है अदिश राशि सदिश राशि आपने पढ़ी होगी। स्केलर क्वांटिटी क्या है? जिनके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, जैसे मास, लेंथ, टेम्परेचर। बोलो क्लियर है? Yes sir. और ऐसी क्वांटिटी जिनके पास मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है, परिमाण और दिशा भी। ध्यान समझ लेना, वेलोसिटी, एसेलरेशन, फोर्स, मोमेंटम, ये सब कुछ किस में आएगा? वेक्टर में आएगा। अच्छा, तुम्हें पता है एक बात, ऐसी भी क्वांटिटी होती है जो ना तो स्केलर होती और ना ही वेक्टर होती। ऐसी क्वांटिटी को बेटा हम बोलते हैं टेंसर। क्या कहते हैं जी? टेंसर, जिसे बेटा प्रदिश के नाम से जानते हैं। अच्छा, कि इसी का इसका एग्जाम्पल बताओगे? एक एग्जाम्पल बता दो, जनरली करंट, करंट समझ रहे हो? अरे गुरुजी कैसी बात कर रहे हो, धारा तो यहां भी आया, विद्युत current, electric current, electric current ध्यान से समझना, अगर इलेक्ट्रिक करंट के ऑप्शन में टेंसर दे रखा है तो तुम टेंसर पे क्लिक करके आओगे, और अगर टेंसर नहीं दे रखा है तो स्केलर पे क्लिक करके आओगे। क्लियर है? Yes sir. तो स्केलर वेक्टर के बारे में पता है, एक पॉइंट यहां से पढ़ के जाना जरूर स्केलर वेक्टर से। आइए इसी के साथ मैं डिस्कस करता हूं, यहां ध्यान देना। कहता है जो वेक्टर वर्ड है, चलो ये वेक्टर वर्ड है, लैटिन शब्द से लिया गया है, इसका कुछ खास इतना यूज नहीं। अच्छा, इट ओबे वेक्टर सम, उसके बाद कम्यूटेटर रूल्स को फॉलो करता है, एसोसिएटिव को एंड डिस्ट्रीब्यूटेड लॉ को। जो सदिश योग होता है ना, वो A vector dot B vector ऐसे होता है ना, A vector dot B vector, B vector dot A vector लिखा जा सकता है ऐसे, इस तरह से इसे बोलते हैं बेटा कम्यूटेटिव। एसोसिएटिव और डिस्ट्रीब्यूटिव मतलब होता है वितरण, वितरण के नियमों का अनुपालन करता है। ये रूल्स पूछ लिए जाते हैं। दूसरा, जब भी कभी आ जाए A vector dot B vector, तो डॉट का मतलब क्या है बेटा? कॉस है, ए बी कॉस थीटा, ठीक है जी। अच्छा, कभी आ जाए A vector dot cross B vector, क्या आएगा? ए बी साइन थीटा। बच्चे क्लियर है? यस सर। कोई दिक्कत? बिल्कुल नहीं सर, ठीक है जी, यस सर। इसी के साथ A vector dot cross vector पूछेगा। अच्छा, एन कैप पूछता कई बार, एन कैप क्या है? Unit vector, it is a ratio of vector upon scalar. क्यों स्केलर क्यों? क्योंकि गुरुजी किसी पे भी मोड़ लग जाए तो मोड़ को क्या कहते हैं हम? स्केलर कहते हैं। बोलो बात क्लियर है? तो इसे वेक्टर अपॉन स्केलर भी कहा जाता है। पूछा जाता है क्या वेक्टर अपॉन स्केलर का कोई सार्थक अर्थ है? तो बोल देना बिल्कुल है, क्योंकि इसे यूनिट वेक्टर कहते हैं, एकांक सदिश। मैं फ्लो में बहुत कम टाइम में पूरा 40 वीडियोस में 40 दिन तक आपको रिवाइज कराऊंगा पूरी physics. ओके स्टूडेंट्स, मिलते हैं हम आपसे अगली क्लास में, तब तक आप अपना ध्यान रखें, ख्याल रखें। ओके बच्चे, जय हिंद।